Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे AIBE18 के बारे में। और बहुत सारे लोगों का ये प्रश्न था कि क्वेश्चन पेपर में उन्होंने जो है पेपर कोड भरना भूल गया है, तो क्या उनका result आएगा कि नहीं आएगा। तो इसी बारे में हम बात करेंगे कि इस संबंध में barcouncilofindia क्या कहती है, क्या उनका रिजल्ट पब्लिश होगा या नहीं होगा। तो वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले एक बार फिर से आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूं उसकी लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और साथ ही साथ अगर आपके कोई प्रश्न है aibeexam से संबंधित, उसको आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो अब हम बात कर लेते हैं aibe18 के बारे में। तो आप में से बहुत सारे लोगों का ये सवाल था कि क्वेश्चन पेपर कोड उन्होंने जो है ओ एम आर सीट में भरना भूल गया है, तो अब क्या होगा, उनका result आएगा कि नहीं आएगा, और इस संबंध में barcouncilofindia क्या कहती है। तो अगर हम बात करें aibe17 के बारे में, तो aibe17 के बारे में इस संबंध में एक नोटिफिकेशन आई थी। उस नोटिफिकेशन को मैं दिखाऊंगा इसी वीडियो में ताकि आप समझ जाएं कि आपको मौका मिलेगा कि नहीं। तो उस नोटिफिकेशन में ये कहा गया था कि जो भी लोग गलती से अपना जो है पेपर कोड भरना भूल गए हैं, उनका result जो है रोका नहीं जाएगा, उनकी result को जो, जो उनका रजिस्टर्ड ईमेल आईडी है वहाँ पर भेजा जाएगा। तो अभी तो रिवाइज्ड आंसर की आएगी, उसके जस्ट बाद आपका result पब्लिश होगा। तो बहुत सारे लोगों का result जो है विथहेल्ड लिख के आएगा, बहुत सारे, अ, लोगों का result जो है फेल लिख के आएगा, बहुत सारे लोगों का result जो है रिजेक्टेड लिख के आएगा। तो जो रिजेक्टेड होंगे, जो विथहेल्ड होंगे, क्या उन्हें दोबारा मौका मिलेगा पास होने का? तो उसके बाद हम आगे बात करेंगे जो भी नोटिफिकेशन आएगी उसके बाद भी आपको ओ एम आर जो है चेक करने का मौका दिया जाता है। बहुत सारी प्रोसेस होती है, तो उस बारे में भी बात करेंगे। सबसे पहले हम देख लेते हैं aibe17 के संबंध में जो है barcouncilofindia ने क्या कहा था। तो ये aibe17 का नोटिफिकेशन है, इसको आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए, नोटिफिकेशन पर, अ, QP set code missing candidate result. Dear candidates, as per direction of honourable committee, the result of aibe17 of all the candidates who have negligently omitted to fill up their set code in their OMR sheets, their result has been men-, emailed to their registered email ID.
तो उनका भी रिजल्ट जो है पब्लिश किया गया था। पब्लिश करने का मतलब यह है कि उनके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पे भेजा गया था। तो इस संबंध में आपसे ओ एम आर चेकिंग के लिए जो है एप्लीकेशन जो है इशू की जाएगी, उसको आप भरेंगे, उसके बाद से ये सारी प्रोसेस शुरू होगी। तो आप लोग बिल्कुल परेशान ना होइए, अगर क्वेश्चन जो क्वेश्चन पेपर सेट कोड है उसको फिल नहीं किए हैं तो मैं भी इस बार भी आपको बी सी आई की ओर से ये मौका दे दिया जाए कि आप जो है आपको फेल ना किया जाए, आपको पूरा मौका दिया जाए कि आप पास हो जाएं। तो अभी आगे जो है रिजल्ट आने दीजिए, उसके बाद से आगे की बहुत सारी प्रोसेस हैं। पास होने के बाद से भी आपको क्या करना है वो भी मैं बताऊंगा कि पास होने के बाद से आपको बैठना नहीं है, कौन-कौन से फॉर्म भरने हैं, उसके बाद से आपको सी ओ पी मिलेगा, कितनी फ़ीस लगेगी, क्या-क्या रिक्वायरमेंट होती है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे। तो बहुत सारी लंबी प्रोसेस है। तो चैनल पे जुड़े रहिए, हर एक बात को मैं ए आई बी से संबंधित जो भी है उसको मैं बताऊंगा, ताकि आप लोग परेशान ना हो, आप लोग इधर उधर ना भटकें और आपके जो भी समस्याएं हैं उसको आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।